हलो एवरिमन तो गाइज आप सबका सागत है आपके चैनल फोर यू रेसिपी में तो आज यू रेसिपी में आपके लिए लेकर हैं कितनी सुन्दर लग रही है यह सुन्दर जितनी है ना खाने में उससे भी जादा कहीं गुना जादा अच्छी है और इसे बिस्किट को बना सुन्दर और बेकिंगों में बनाने वाले हैं इतनम साचे की बना जो तो चलिए फटाफट आजो फटाफट शुरू करते हैं इस recipe को बनाना तो यहां पर मैंने ले लिया एक कप आटा और यह गेह को आटा जिसे हम खाना रोटी बनाते है वह वाला आटा है तो आपको क्या करना है कि आप कोई भी एक कप ले लो अपने घर में से उठा लो और उस कि नीले वाले कप के हिसाब से आधाकप मैंने यहां पर ले लिया बेशन कोई भी फिसन ले लो मोटा बेशन पतला सन बेशन होना चीह वर्ण थो शसा ना खूँन टूटके खाल के अंदर चला गया तो इसलिए मैंने बैंड्स लाइड लगाई हुए बना रहे हैं, जब भी आप कुछ मीठा बनाओ ना, बहुत मीठा हो जिसमें, उसमें हलक अगर नमक डाल देते हैं, तो उससे मन नहीं भरता है, ऐसा नहीं होता है, कि यार मन सा भर गया, मीठा मीठा हो गया, एक काम और करना, जैसे कि आज कल की नमक में क्या होने लगाए, कि दाने-दार से बनाने लगा है, तो जब हम बिसकिट बनाते हैं, तो अच्छा टेस्ट नहीं आता, तो आप क्या करना, जब आप चीनी पीस होगे, तो उसी ताइम पर उसमें नमक भी डाल देना, जिससे वो थोड़ा पिसके, थोड़ा बारिक सा हो जाए, तो वो अलग- डाल दिया है तो कुछ लोग ऐसे होता है जिनने इलाइची की खुश्बू नहीं पसंद होती है तो आप ना भी डाले तो कोई बात नहीं है पर अगर आपको इलाइची की खुश्बू अच्छी लगती है तो 100% डालना क्योंकि इससे जो स्वाध है वो बहुत जादा बढ़ यह अच्छे से फूलते हैं तो आप क्या करना जिस टाइम पर आप चीनी पीस होगे उसी में नमक डाल देना मैंने बताया था आपको वीडियो में पीछे तो अगर आप आटा इस्तमाल नहीं करना चाते हैं तो आप इसकी जैके मैदा भी इस्तमाल कर सकते हैं बेसन भी नह जादा भी जरूरत नहीं है और कम भी थोड़ा सा कम रह जाता है तो यहां पर मैं ले रही हूं घी यह देसी घी तो यह लिए मैंने वन थर्ड कप याने की एक तिहाई कप वो नीले वाले जो कप था ना उसका एक तिहाई कप आप इसकी जैका है बटर भी इस्तमाल कर सकते हैं वनसपती घी भी इस्तमान कर सकते हैं तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है इसमें कि जो आपका घी है वो पिगला हुआ ना हो थोड़ा से इस तरीके से जमा हुआ हो और अगर जैसे गर्मी में पिगल जाता है तो कोई बात नहीं आप थोड़ी देर के लिए उसे फ बिस्किट का आकार दे तो वह आराम से बन जाए अब आप देख सकते हैं यह सूखा सूखा सा लग रहा था तो मैंने इसमें एक टेबिल स्पून घी और डाल दिया तो यह एक टेबिल स्पून जो घर की चम्मच होती है जिससे हम खाना काते हैं चैवल खाते हैं अगर हम उ अपने की भी जरुरत नहीं है कुछ भी चीज बस सिर्फ एक कप लो उसे एक कप से एक कप आटा आधा कप बेशन और उसी कप का एक तिहाई यानि कि तीसरा हिस्तस में घी डालना है अगर आपको जरुरत लगी तो थोड़ा सा घी और डाल दो अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया ना घी तो कोई टैंशन की बात नहीं है तो सबसे अच्छी चीज इसकी रेसेपी है यह कि आपको कुछ भी चीज ऐसा नहीं है कि थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो जाएगी तो हंगामा हो जाएगा इसा नहीं है तो यह देखो बिलकुल आकार में आ गया नह है तो यह बिलकूल बनके हमारा तयार है मिश्रण तो अब हमें क्या करना है यह थाली ले लिए मैंने स्टील की और इसके उपर लगा लिया अल्यूमिनियम फोईल तो भाई यह प्लास्टिक का नहीं होता है क्योंकि पिछले वाली वीडियो में कुछ लोगोंने मुझ से य जो लेज की पॉलिफिन होती है वो भी इस तरीके की होती ना चमकीली टाइप की सिल्वर जैसी कि वह हम वह लगा सकते है क्या नहीं वह प्लास्टिक होती है पिघल जाएगी कार्ण मत कर देना किसी दिन ठीक है तो आप इसकी जगे यह बटर पेपर भी लगा सकते हो अगर इस तरीके से बीच में से पेपर निकालना और जितना भी बटर पेपर आपको चाहिए उस पर पूरे पर अच्छे से तेल या घी लगा लेना या फिर मक्षन जो भी आपको लगाना है एक चीज ध्यान रखना अगर ऐसा है कि आप इसको बटर पेपर की जगे इस्तमाल कर है तो यहां पर देखो जो अब मैं क्या कर रहे हूं यह जो पेपर है जितने भी हिस्से में मैंने घी लगाया है अगर मैं उस हिस्से को किसी चीज के उपर रखती हूं तो देखो नीचे का जो हिस्सा है वो किस तरीके से दिखाई दे रहा है तो यह आपका बटर पेपर त अपको जहां पर मैंनों कोई भी रेशपियों जैसे केक बनाना है यह कुछ भी जिस में आपको लग रहाए कि बटर पेपर की जरूफ है अब वहां पर इसको इसको इसतिमाल कर सकते हैं तो अब मैंने क्या किया ताली में थोड़ा करने हैं सब एक जैसे आखर के बनते हैं तो हाथों से मैंने शेप दी जाफ़ुकों क पीछे का हिससा वा थोड़ा सा चोड़ा होता थोड़ा सा मोटा होता है उससे इस तरीके से डिजाइन बना लेंगे जब डिजाइन बनाते हैं बहुत मजाता है इसको जरूर ट्राइ करना अगर आपको यह लग रहा है कि नहीं हमें तो यह किनारे इसको हटाना है थोड़ा सा शार्प करना इसको तो हाथ में रखके मत करना इसको जैसे मैं हाथ में रखके दिखा रही हूँ, आप क्या करना, कटोरी लेना, कटोरी के पीछे रखके इसको आकार देना, फिर उसको काट लेना, ध्यान रखना इस चीज को, क्योंकि मेरा जो चाकू है वो तेज नहीं है, तो उससे हाथ नहीं कटेगा, आप क्या करोगे, आप अपना हाथ बात कटवाल होगे, तो अब एक चीज और होती है, जब हम बिस्किट को अगर हाथों पे रखके बना रहे हैं, तो उसको थोड़ा सा छुड़ाने में दिक्कत होती है, थोड़ा सा टेड़ा मेड़ा हो जाता है, तो देखो मैंने हाथ को क्या कि यह बिल्कु को आप क्या करो टेबल स्पून में इस तरीके से शेप बना बना के रख लो, और फिर अगर आप उसको बिस्किट बनाओगे तो बहुत जल्दी बन जाता है, आपको जंजटनी होता है, आप चाहें तो एक काम कर सकते हैं, आप गोल गोल भी बना सकते हैं, उसमें तो कुछ फिर आप नमक हमारा खराब चला जाता है, हम नहीं चाते हैं नमक इस्तमाल करें, तो कोई बात नहीं, आपके लिए मैं ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ, आपको नमक की भी जरुरत नहीं पड़ेगी इसके अंदर, अगर आपके पास रिंग नहीं है इसमें रखने के लिए तो आप कटोरी इस्तमाल कर सकते हैं, इस तरीके के कोई प्लेट ढख देंगे इसके उपर, और अगर आपको लग रहे है कि वो थोड़ा सा दर दर से खुल रही है प्लेट, तो आप उसके उपर कुछ भारी वजन भी रख सकते हैं, अब 10 मिंट के लिए मीडियम आज पहने इसको घोल लेंगे मच्छे से, अब इसको लगाने के लिए या तो आप ब्रश इस्तमाल कर सकते हैं, या फिर अपना देशी ये हिसाब है भई, कोटन लो, रूई लो, साफसी और उससे आप लगा सकते हैं, दूद से होगा क्या, दूद से एक तो रंग बहुत अच्छा थ इसके उपर, और दूसरी चीज़ है, वह आपको खा के पता चलेगा, उपर से एक क्रिस्पी सी, एक बहुती कुरकुरी सी परत बन जाती है, इससे दूद से, तो अब मैं क्या कर रहे हूँ, इसके उपर सीनी के दाने डाल दे हूँ, एक तो यह देखने में सुन्दर लगत इन दोनों में अंतर क्या होगा, मैं बताऊंगे आपको की बेक करने में क्या अंतर रहेगा, तो 10 मिंट हो गई है, इसको मेडियम आज प्याने की मध्यम आज पर गर्म होते हुए, गैस बिल्कुल कम कर देनी है आपको, और फटा फट आपको इसको ढख देना है, बिल्कु इसको तो आपको क्या ध्यान रखना है कि शुरुआत के 15 मिनिट आप इसको बिल्कुल खोल के नहीं देखेंगे, ठीक है, थोड़ी सी शान्ती रखनी पड़ेगी, उसके बाद 15 मिनिट बाद आप इसको खोल के देख सकते हैं, यह देख लेना कि जला वाला तो नहीं है नी कि टोटल मैंने इसको 22 मिनिट के लिए पका लिया है, तो आप देख सकते हैं, कितना सुन्दर, कितना प्यारा इसमें रंग आया और यह फूल के कितने मोटे हो गया है, और आप देख सकते हैं, लाल-लाल सी जो लाइन्स हैं, वो दूद के वेदे से हुई है, दूद में जो अबने चीनी मिलाई थी, तो अब मैं क्या कर रहे हैं, जो पतले वाले विस्कित हैं, उसको हम बना रहे हैं, क्योंकि क्या होता है, कि आप में से काफी लोग कहते हैं, आपने तो इतना टाइम बताया था, जो पतले विस्कित होते हैं, तो उनमें टाइम भी थोड़ा कम और यह देखो बिल्कुल ऐसा है मक्षन जैसे मतलब मुह में घुल जाने वाले तो अब मैं आपको दिखा देते हूं यह मोटू से बिसकित आप देख सकते हो ना कितने मोटे से बने अच्छे से मतलब थिक से हैं जैसे बाजार के होते ना उससे तो कहीं गुना जादा जरूर करना अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना नहीं पसंद आती है कोई बात नहीं आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं पर कमेंट करके जरूर बताना कि क्या अच्छा नहीं लगा वीडियो में क्या अच्छा लगा आपको वीडियो म इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाना है और फिर इस खंटी को दबाना ये बिल्कुल फ्री है इससे क्या होगा जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँगी तो आपके पास तुरंत एक मैसेज आ जाएगा अगर ये सब्सक्राइब का बटन लाल नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है कि आप पहले ही बटन दबा की सब्सक्राइब कर चुके हैं दुबारा बटन दबाने की जरुरत नहीं है